फ्रांस में इस समय हिंसा जारी है। इस बीच वहां से एक बूढ़ी महिला का वीडियो वायरल हुआ जिसमें कि वो बस ये कहते हुए रो रही थी कि तुम्हारी अपनी समस्या है, लेकिन तुमको स्कूलों से, गाड़ियों से आखिर क्या दिक्कत है? क्यों उनमें आग लगा रहे हो? क्यों घरों को फोड़ रहे हो? क्यों चोरी चकारी कर रहे हो? क्यों लूटपाट कर रहे हो? फ्रांस के मेयर के घर में इन लोगों ने एक जलती हुई गाड़ी घुसा दी। फ्रांस के मेयर अपनी जान बचाकर जैसे तैसे उस घर से बाहर निकल पाए अपने परिवार के साथ में। कहीं ना कहीं ये जो अराजकता फैल रही है, इसके पीछे लोग बोल रहे हैं कि और कुछ नहीं, बस रूढ़िवादी मानसिकता जो चलती आ रही है उसी को हम जिम्मेवार ठहरा सकते हैं, और इसीलिए फ्रांस में इन सब चीज़ों का अंत दिखाई दे नहीं रहा है। एक बड़ा तबका इसके लिए इमिग्रेशन को भी जिम्मेवार ठहरा रहा है। अब ऐसे में सबसे बड़ी बात यह है कि एक मौलाना साहब का जो वीडियो है वो वायरल हो रहा है और इसमें उन्होंने सोच को लेकर एक बहुत बड़ी बात कही है जो कि वाकई में दुनिया को सुननी चाहिए। बात यूं है कि फ्रांस में इस समय जो सब चल रहा है, इन सब के बीच सोशल मीडिया पर इस्लामी मौलाना मोहम्मद तौहीदी का एक पुराना बयान वायरल हो रहा है। इस बयान में वे चेतावनी दे रहे हैं कि कैसे किसी देश में इस्लामी प्रवासियों को जगह देना खतरनाक होता है। इंटरव्यू 9 सितंबर 2022 का है। इसमें उन्होंने बता रखा है कि कैसे इस्लामी कट्टरपंथियों को Muslim देश जगह नहीं देते, लेकिन उन्हीं कट्टरपंथियों का पश्चिमी देश स्वागत करते हैं और बाद में उन्हें अंजाम भुगतना पड़ता है। मौलाना Islamic रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉप्स का उदाहरण देते हुए पूछते हैं कि आईआरजीसी जैसे संगठन Muslim देशों में नहीं चल पाते, लेकिन ब्रिटेन, अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में ये स्वतंत्र होकर अपना काम कर रहे हैं। ये लोग टोरंटो में खुलेआम अपना झंडा फहरा देते हैं। आखिर किसी को कैसे नहीं पता चला कि उनकी विचारधारा ही खून बहाना और लोगों को काटने की। इस्लामी कट्टरपंथ पर बात करते हुए उन्होंने समझाया कि जब घर का सामान खरीदा जाता है तो कुछ कूड़ा निकलता है। इस कूड़े को लेकर लोग बाहर फेंक देते हैं और नगर निगम उसे उठाता है। कूड़ा घर में रखने वाली चीज नहीं है, इससे बीमारी और कीटाणु पनपते हैं। इसी तरह समाज में भी कूड़ा है। आपके सामने हत्यारे, अपराधी और घिनौनी मानसिकता है जो कहती है कि आप महिला हैं इसलिए घर पर रहें या फिर आप अपनी पूरी बॉडी को ढक कर रखें क्योंकि वो प्राइवेट पार्ट है। कुछ कहते हैं कि ये यहूदी हैं, ये ईसाई हैं, इनके साथ ऐसा ही होना चाहिए। ये मानसिकता घिनौनी है और इसका सम्मान किसी भी तरीके से होना नहीं चाहिए। उन्होंने कहा कि इस्लामी देशों में कोई संकट नहीं है, Muslim देश सब अच्छा कर रहे हैं, सिर्फ कुछ जगहों पर दिक्कत है। पर मैं कहूंगा कि संकट आप लोगों पर है। आप Muslim देश जाते हैं, वहां का वो कचरा उठा लाते हैं जिन्हें खुद Muslim देश निकाल कर बाहर करना चाहते हैं या जेल में रखकर उन्हें समाज से दूर रखना चाहते हैं। आप उन्हीं लोगों को सस्ते में उठा लेते हैं, लेकिन इन इस्लामी कट्टरपंथियों को काम नहीं करना। तौहीदी ने यह भी साफ किया कि इस मामले में पोलैंड की नीतियां बहुत सही हैं। वहां कोई इस्लामी कट्टरपंथ नहीं है और ना ही कोई आतंकी हमला वहां हुआ है, क्योंकि जैसे ही उन्हें लगा कि ये समस्या वाली चीज़ है, उन्होंने इस पर शिकंजा कस दिया।
इसी के उलट फ्रांस है, वहाँ कट्टरपंथी आते हैं, संसाधनों का इस्तेमाल करते हैं, वॉशिंगटन जाकर संसद तक में बैठ जाते हैं, फिर ईरान का समर्थन करते हैं, हिजाब पहनकर कांग्रेस में लगाए गए प्रतिबंधों के खिलाफ जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी जो शुरुआती विचारधारा है वही सड़ी हुई है। सबसे बड़ी समस्या ये है। इसलिए जब कोई पश्चिमी देश उन्हें अपने यहाँ रहने देता है तो ऐसा ही कि आप उन्हें अपने आप बिस्तर बिछाकर उन्हें लाकर सुला दें। यही पश्चिमी देशों की परेशानी है। सवाल होता है कि क्या इससे कट्टरपंथी ताकतवर और पश्चिम देश कमजोर हो रहे हैं? तो जवाब है हाँ, यही हो रहा है। दरअसल इस समय फ्रांस में जो भी कुछ चल रहा है उसने पूरी दुनिया का ध्यान अपनी तरफ खींचा है और लोग अब इस कारण का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया आखिर क्या कारण है कि वहां पर इस प्रकार से अराजकता फैल रही है। और जाहिर सी बात है, इस अराजकता का कोई इलाज नहीं है। अगर इलाज है तो कुछ पुख्ता चीज़ें करनी पड़ेंगी, शायद वैसी जैसे कि पोलैंड कर रहा है। मौलाना साहब की ये बातें सुनकर कोई भी यही कहेगा कि हाँ, इन बातों में सच्चाई तो है। सोशल मीडिया पर इस समय इस पूरे इंसिडेंस को लेकर काफ़ी रिएक्शंस भी सामने आ रहे हैं। ज़रा वो भी देख लेते हैं कि उसमें लोगों का क्या कुछ कहना है। ये वो वीडियो है जो कि रोजी नाम के ट्विटर हैंडल से पोस्ट किया गया है। ये भाई साहब हैं वो। इसमें इन्होंने लिखा है कि even the Imam of peace had warned about Muslims migrants in Europe. These Islamist extremists are imported only want to live on welfare. Their ideology is filth, and when you allow that in your, uh, in, uh, in or you glorify it, you make your bed, you sleep in it. मतलब कि तुमने इतना बिस्तर बिछाया तो अब सो भी तुम ही। ये देखिए मनोज गुप्ता ने लगाया फ्रांस ट्वेंटी फिफ्टी फिफ्टी, यहाँ पर वाह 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 क्या हो रहा है, बहुत बढ़िया तस्वीरें आप देख सकते हैं। Narendra Modi and Amit Shah ji, please understand any Abdul is not different. I hope this becomes a case study and all other country, uh, start boycotting immigrants from peaceful countries. Well said, so true. Sonia ने लिखा है कि back in the seventies a Muslim told me and my husband that, uh, they was told to take three wives at the end, uh, of the year. You will have three sons. Boys are, uh, workers and fighters. If you get a girl, try again. Now you know why a woman, uh, comes second. Now they want to put the blame on Africans. He is brilliant. True, as a Christian African, uh, from a Christian majority country, it us, uh, very, it very difficult. It is very difficult for me to get a visa while asylum and citizenship is open to Arab Muslims. They are serving Europe what it called for. Nahel's death is not an isolated incident, but the latest example of a long history of systematic racial violence in France against ethnic minorities and immigrants, especially those, uh, from former French colonies in Africa and the Caribbean colonial racism. Syed Mohammad ने ये बात कही है। Uh, not like Hinduism. France has assassinated 22 African presidents since uh, 1963, still forces 14 African nations to pay colonial tax, and just last year had their troops driven out of Mali. तो इस तरह के कुछ रिएक्शन सामने आ रहे हैं और बातें की जा रही हैं कि भाई क्या कुछ बातें हैं। अब आप मुझे comment में बताइए कि आप इनसे कितना सहमत हैं। मेरे सुनिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।